नमस्कार, मैं हूँ शंकर विश्वकर्मा और आप देख रहे हैं todaysstatement. मिड डे मील यानी दोपहर का भोजन। भारत सरकार के इस योजना के तहत देश भर के उन सभी बच्चों को दोपहर का भोजन उपलब्ध कराया जाता है जो प्राथमिक और लघु माध्यमिक विद्यालयों में पढ़ते हैं। इस योजना का उद्देश्य छात्रों के पोषण स्तर को उन्नत करना है। लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि पिछले तीन साल में मिड डे मील खाकर 900 से ज़्यादा बच्चे बीमार हो चुके हैं। ऐसे में सवाल ज़रूर उठता है कि इतनी अच्छी योजना को कौन लगा रहा है पलीता और कौन है बीमार बच्चों का जिम्मेदार। 15 अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे में शुरू हुई यह योजना आज पूरे देश में चल रही है। इस योजना के तहत देश के कक्षा आठ तक के हर एक सरकारी स्कूल में पढ़ने वाले बच्चों को दोपहर में भोजन मिलता है। इस योजना का मकसद था बच्चों के पोषण का ध्यान रखना, उनको ऐसा भोजन मुहैया कराना जो पौष्टिक हो ताकि बच्चे कुपोषण का शिकार न हो सके। साथ ही साथ उन घरों के बच्चे भी स्कूल आ सके जिन परिवारों की ऐसी भी स्थिति नहीं है कि दो टाइम का भोजन आराम से कर सके। निश्चित तौर पर इस योजना के बाद हजारों बच्चों ने स्कूल जाना शुरू कर दिया जो खाने के अभाव में स्कूल नहीं जाया करते थे। लेकिन हाल में ही मानव संसाधन मंत्रालय की एक रिपोर्ट से खुलासा हुआ है कि पिछले तीन साल में 930 बच्चे मिड डे मील खाकर बीमार हो चुके हैं। कितने बच्चे मरे हैं अभी इसकी जानकारी नहीं मिल पाई है। इस पूरी योजना को मानव संसाधन मंत्रालय ही संचालित करता है। मिड डे मील स्कूल परिसर में बने रसोई घर में ही बनाना होता है। मंत्रालय ने बाकायदे मिड डे मील के लिए गाइडलाइन तैयार की है। उसी गाइडलाइन के तहत भोजन बनाना और फिर बच्चों को खिलाना होता है। बावजूद इसके अगर इतनी बड़ी संख्या में बच्चे बीमार होते हैं तो फिर आसानी से समझा जा सकता है कि इस योजना में किस कदर लापरवाही बरती जा रही है। आज देश में तमाम बातों पर चर्चा हो रही है। संसद का सत्र चल रहा है, भिन्न-भिन्न मंत्रालयों के कार्य गिनाए जा रहे हैं, लेकिन मानव संसाधन जैसे अहम मंत्रालय की इस योजना पर कोई चर्चा नहीं हो रही है। मिड डे मील में घोटाला करने वालों के खिलाफ कोई कानून बनाने की बात अभी तक नहीं हो पाई है। मिड डे मील खाकर पिछले तीन साल में 900 से ज़्यादा बच्चे बीमार, फिर भी देश में कोई हंगामा नहीं, क्यों?
शायद इसलिए कि वो सभी बच्चे गरीब और कमज़ोर परिवार के हैं। अगर किसी पब्लिक स्कूल का एक बच्चा स्कूल की कैंटीन में कुछ खाकर बीमार हो जाए तो पूरे देश में हंगामा मच जाता है। टीवी चैनलों से लेकर अखबारों तक में वो बड़ी खबर बन जाती है। लेकिन 900 से ज़्यादा बच्चे बीमार, फिर भी कोई परेशान नहीं। शायद हमारे देश के गरीबों की किस्मत ही खराब है।